नमस्कार दोस्तों, इंडिया के सबसे बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Unacademy पर आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आज हम आज हम आधुनिक भारत के इतिहास की इस क्लास में एक और आधुनिक भारत के इतिहास की एक महत्वपूर्ण हस्ती के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जो भारत की आधुनिक भारत के इतिहास की सबसे बड़ी त्रासदी, जिसे हम भारत विभाजन कहते हैं, के लिए सबसे अधिक जिम्मेदार थे। उस शख्सियत का नाम था मोहम्मद अली जिन्ना। तो दोस्तों, आज हम यूपीएससी प्री एग्जाम के पॉइंट से, जहां से आपका प्रश्न आ सकता है, हम मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में पढ़ने के लिए जा रहे हैं, जो भारत विभाजन के लिए उत्तरदायी थे, जिन्होंने पाकिस्तान के प्रारूप को तैयार किया था, जिन्होंने लाहौर अधिवेशन 1940 में पाकिस्तान के प्रपोजल को मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पास किया, जिन्होंने द्विराष्ट्र के सिद्धांत को प्रस्तुत कर एक ऐसी आग 1937 के आसपास लगाई जिसकी लपटें आज भी जल रही है। हम एक ऐसी शख्सियत के बारे में जान रहे हैं जिसका जन्म उसी अहिंसा के पुजारी गांधी के प्रदेश में हुआ था, जिसे हम गुजरात के नाम से जानते हैं। अर्थात भारत को आजाद कराने वाली अजीम शख्सियत थी गांधी। भारत का एकीकरण करने वाला सबसे बेहतरीन शख्सियत थी सरदार पटेल। और उसी गुजरात की जमीन पर एक और व्यक्ति का जन्म हुआ जो भारत विभाजन के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी था, जो आज पाकिस्तान में कायदे आजम के नाम से जाने जाते हैं, जो पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बने, जिनका अंतिम समय बहुत बुरा बीता और कहते हैं कि जिसका अंत भला तो उसका सब भला। लेकिन चूंकि ऐसा भला काम किया ही नहीं था तो अंत भला कैसे हो सकता था। तो आज हम जो है आपके यूपीएससी प्री और आधुनिक भारत के इतिहास के दृष्टिकोण से हम उस पूरी रूपरेखा को पढ़ेंगे कि वो व्यक्ति किस प्रकार से जिम्मेदार था। साथ ही साथ जो इतनी बड़ी शख्सियत जिसको सरोजिनी नायडू ने हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक कहा, जो आरंभ में कांग्रेसी थे, जो गोपाल कृष्ण गोखले, फिरोज शाह मेहता और दादाभाई नौरोजी को अपने आदर्श के रूप में मानता था, उस व्यक्ति के ऐसी क्या जची कि उसी के द्वारा बाद में भारत के जो दो टुकड़े भारत से अलग हुए, पश्चिमी भारत और पूर्वी बंगाल, उसमें सबसे अधिक कोई उत्तरदायी व्यक्ति था तो उसका नाम था मोहम्मद अली जिन्ना।
तो दोस्तों आज हम एकदम डेप्थ में मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा मोहम्मद अली जिन्ना की जीवन कहानी और यूपीएससी प्री एग्जाम में कैसे प्रश्न बन सकता है और फिर मोहम्मद अली जिन्ना के चले रास्ते पर पाकिस्तान कैसे बनता है और जिस जिन्ना ने पाकिस्तान की नींव रखी उसी जिन्ना ने पाकिस्तान के भी विभाजन की रूपरेखा तैयार कर दी थी, जिसका पटापेक्ष जो है वो आज़ादी के 20 साल बाद हो गया। अर्थात पाकिस्तान की आज़ादी के आप देख सकते हो 20-25 साल बाद ही 1971 के अंदर एक अलग देश बना जिसे हम बांग्लादेश कहते हैं। तो पहले सबसे पहले मोहम्मद अली जिन्ना, आप लोग ध्यान रखना, मोहम्मद अली जिन्ना का जन्म 1876 में हुआ था। कुछ लोग कहते हैं कि मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी जन्म की तिथि को छुपाया था और उनका एक्चुअल जन्म जो है वो 1870 में हुआ था, 1870 में हुआ था। लेकिन जितनी भी ऑथेंटिक बुक्स हैं उसमें जिन्ना का जन्म जो है वो बेसिकली 1876 में दिखाया गया है और 1948 में उनकी डेथ जो है वो उनको क्वेटा से पाकिस्तान के शहर कराची लाया गया था। क्वेटा पाकिस्तान में पड़ता है। क्वेटा से वो अपनी बहन फातिमा के साथ कराची आए। कराची में जैसे लैंड किया उसके बाद जिस एम्बुलेंस में ले गए वो एम्बुलेंस खराब हुई, जिसको आज पाकिस्तान कायदे आजम कहता है, वो 2 घंटे तक कराची की सड़कों पर तड़पता रहा और अंत में कराची में ही 1948 में उनकी डेथ हो गई। तो सबसे पहले हम उस व्यक्ति के बारे में जानें कि वो कहां से था। तो ध्यान रखना दोस्तों, सबसे पहले, अ, मोहम्मद अली जिन्ना को जानने से पहले मोहम्मद अली जिन्ना के परिवार के बारे में थोड़ा समझते हैं। आप लोग ध्यान रखना कि भारत का, भारत का ये हमारा गुजरात, और ध्यान रखना गुजरात जो बना है वो आजादी के बाद बना है 1960 के अंदर, 1960 में गुजरात बनता है, 1960 में। तो उससे पहले जब ये पार्ट अंग्रेजों के पास में था पूरा, तो यहां से ये पूरा एक ही हिस्सा था और इस पूरे हिस्से को एक साथ बॉम्बे प्रेसिडेंसी कहा जाता था। इसको किस नाम से जानते थे? बॉम्बे प्रेसिडेंसी के नाम से इसको जाना जाता था। उस बॉम्बे प्रेसिडेंसी से 1936 में एक प्रांत बना जिसको हम कहते हैं सिंध प्रोविंस, और सिंध प्रोविंस जो है वर्तमान में पाकिस्तान में है। और सिंध जो है, सिंध का ही सबसे महत्वपूर्ण सिटी है कराची। तो आप लोग ध्यान रखना कि पहले सिंध, गुजरात और आज का महाराष्ट्र एक ही प्रोविंस था, और ये पूरा प्रोविंस जो है अंग्रेजों के टाइम में किस नाम से जाना जाता था, तो ये पूरा प्रोविंस जो है वो बेसिकली बॉम्बे प्रेसिडेंसी के नाम से जाना जाता था। बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो पूरा था, जो पहले मराठों के दिन था, बाद में अंग्रेजों के पास में क्षेत्र आ गया। इसी बॉम्बे प्रेसिडेंसी में जो आज का गुजरात क्षेत्र है, उस गुजरात के, गुजरात के काठियावाड़ क्षेत्र में आप लोग ध्यान रखना, गुजरात का जो काठियावाड़ रीजन है, उस काठियावाड़ रीजन का एक गांव था, उस गांव का नाम था पणेली। ध्यान रखना, काठियावाड़ कहां पड़ेगा? गुजरात के अंदर। और गुजरात उस समय किसका हिस्सा था? तो गुजरात उस समय बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा था। ये जो है बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा था। और काठियावाड़ का एक गांव था, उस गांव का नाम था पणेली। तो ध्यान रखना आप यहां पर पणेली, पणेली गांव के अंदर एक सज्जन रहते थे, उनका नाम था पुंजा भाई। पणेली गांव का नाम है। उस गांव की एक शख्सियत थी जिनका नाम था पुंजाबाई। पुंजाबाई, आप लोग यहां पर देखेंगे कि तमाम नाम जो है वो कहीं ना कहीं हिंदू संस्कृति से मिलते हैं, क्योंकि हिंदू कल्चर का इन गांवों पे प्रभाव था और कहीं ना कहीं ये बेसिकली हिंदू से मुस्लिम परिवर्तित कास्टेज थी, तो उसका इंपैक्ट यहां पे देखने को मिलेगा। तो मैंने कहा कि पणेला गांव की एक थी पूंजाबाई। बेसिकली पूंजाबाई जो है और उनका परिवार जो है वो हथकरघा उद्योग में काम करता था, मतलब हैंडीक्राफ्ट से जुड़ा हुआ एक उद्योग है हथकरघा, उसमें पूंजाबाई काम करते थे। सामान्य परिवार था। उस पूंजाबाई से हम आगे चलें तो पूंजाबाई के चार संतान थे। पूंजाबाई जो है, जो गुजराती थे, पूंजाबाई गुजराती थे और उनके चार संतान थे। उन चार संतान में उनके तीन बेटे थे और एक बेटी थी, एक बेटी थी। अब उनके जो तीन बेटे थे पूंजाबाई के, वो तीन बेटे जो हैं उनका नाम था नंबर वन बजली भाई, एक का नाम था बजली भाई नंबर एक, नंबर दो नाथू भाई, पंजली भाई, नाथू भाई और तीसरा जैना भाई। ये तीन जो है बेसिकली पूंजा भाई के तीन बेटे थे। यहां पर मैंने उन तीनों का नाम लिखा है। और ये काठियावाड़ का पणेली गांव पहले किस प्रेसिडेंसी में आता था? तो ये बॉम्बे प्रेसिडेंसी का पार्ट था अंग्रेजों के समय के अंदर। और वहां पर पणेली गांव में पूंजा भाई रहते थे जो हथकरघा उद्योग से संबंधित थे। ध्यान रखना, ये जो है बेसिकली मुस्लिम समुदाय में कौन से मुस्लिम थे, तो पूंजा भाई जो है यहां पर स्पेशली आप ध्यान रखोगे कि ये जो परिवार था पूंजा भाई का, ये बेसिकली मुसलमानों के खोजा समुदाय से संबंधित था। खोजा समुदाय, खोजा समुदाय था। और खोजा समुदाय किस कम्युनिटी में था? तो ये मुस्लिम कम्युनिटी का पार्ट था। और ये ठीक वैसे ही था जैसे, जैसे गुजरात का बोहरा समुदाय है। गुजरात के बोहरा समुदाय की तरह जो खोजा समुदाय था, वो खोजा समुदाय भी एक शांतिप्रिय जाति थी गुजरात की। और विशेष रूप से ये व्यापार से संबंधित थे। और इसी परिवार में एक, इसी शांतिप्रिय परिवार में एक अशांतिपूर्ण व्यक्ति का जन्म होगा जिसको हम मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं। वो मोहम्मद अली जिन्ना इस पूंजाबाई का क्या होगा? तो मोहम्मद अली जिन्ना जो है इस पूंजाबाई का बेसिकली पोता था। मतलब जो पूंजाबाई जिसकी मैं बात कर रहा हूं ये बेसिकली, अ, दादाजी थे। किसके? मोहम्मद अली जिन्ना के। किस गांव में रहते थे? पणेली गांव। पणेली गांव कहां पड़ता है? काठियावाड़ में। काठियावाड़ कहां पड़ता है? गुजरात के अंदर। गुजरात किसका पार्ट था? तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी का पार्ट था। उसी पूंजाबाई के एक बेटी भी थी जिसका नाम था मानबाई। उनकी एक बेटी भी है और ये बेटी का नाम इसलिए, इसलिए बताया क्योंकि मोहम्मद अली जिन्ना का काफी समय मानबाई के साथ बीतता है। मतलब मानबाई ने उनको अपने बच्चे की तरह पाला था। किसको? मोहम्मद अली जिन्ना को। अब आप देखिए, सबसे पहले पूंजाबाई नाम का खोजा समुदाय के एक व्यक्ति थे, उनके चार संतान थे, उनमें से तीन बेटे और एक बेटी थी। उनमें से उनके तीन बेटों में बजली भाई, नाथू भाई और जैना भाई। हंड्रेड परसेंट देखिए आप, हिंदू कल्चर का प्रभाव नाम में भी आ रहा है और उनके कल्चर में भी था। उसी पूंजाबाई का एक बेटा जेना भाई, क्या नाम है? जेना भाई। और वो जेना सब जो है वो उस समय खोजा समुदाय के जो लोग थे, जैसे मोहम्मद अली, तो मोहम्मद अली के साथ उसके पिता का नाम भी लगता था, तो हो जाएगा मोहम्मद अली जैना।
और वही मोहम्मद अली जेना जो है वो बन जाएगा मोहम्मद अली जिन्ना। कब? जब वो कराची जाके सेट हो जाएंगे, क्योंकि कराची मुस्लिम कल्चर ज्यादा था और जेना सब जो था वो हिंदू से रिलेटेड था। तो ऐसे करते करते ये जेना से जिन्ना बन जाएगा। अब आप देखिए, हम आगे बढ़े, किस समुदाय से था? खोजा समुदाय से। अब आगे बढ़े हम, और खोजा समुदाय बिहार सॉरी गुजरात के बोहरा समुदाय की तरह एक व्यापारिक समुदाय के गुण इस समुदाय में थे। उसमें से पूंजाबाई के तीन बेटों में जेनाबाई जो है वो व्यापार के सिलसिले में अपना गांव जो है, अपना गांव छोड़ देते हैं। और वो जेनाभाई जो है सबसे छोटे बेटे थे जेनाभाई। ये जेनाभाई जो है वो अपना गांव छोड़कर एक कस्बे में बस जाते हैं जिसका नाम था गोंडल। मतलब जेनाभाई जो पूंजाबाई के सबसे छोटे बेटे थे वो कहां सेट हो गए? गोंडल में। और किस लिए? वो व्यापार करने के लिए चले जाते हैं। व्यापार करने के लिए वे अपने गांव जो है पणेली से कहां चले जाते हैं? गोंडल के अंदर। गोंडल में जेनाभाई का मन नहीं लगा। जेनाभाई कौन है? मोहम्मद अली जिन्ना के फादर हैं। और वहां से गोंडल से वो जाके सेट हो जाते हैं कराची। कराची उस समय भारत के सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाहों में से एक बंदरगाह था अंग्रेजों के समय के अंदर, जो उस समय बॉम्बे प्रेसिडेंसी में पड़ता था। बाद में ये हो गया सिंध प्रांत के अंदर, और आज की तारीख में सिंध प्रांत पाकिस्तान में है और कराची उसका सबसे बड़े नगरों में से एक नगर है। कौन सा? कराची सिटी। तो वापस रिपीट कर रहा हूं कि पूंजाबाई के बेटे जेनाभाई अपने गांव छोड़ दिया और वहां से व्यापार करने के लिए गए गोंडल, और गोंडल से जाके वो सेट हो गए फिर कराची के अंदर। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि भारत के कुछ शहर ऐसे थे जिनको अंग्रेजों ने बहुत अच्छे से अपना ट्रेडिंग सेंटर बनाया, जिसमें नाम आता है कलकत्ता का, बॉम्बे का, मद्रास का, कराची का, सूरत का। ये उस समय के इंपॉर्टेंट सिटीज थे। और चूंकि आप देखिए लोकेशन के पॉइंट से गुजरात की लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए गुजराती जो है बहुत पहले ही, मतलब अंग्रेजों के आने से पहले ही भारत में व्यापार के दृष्टिकोण से काफी लीडिंग कम्युनिटी गुजराती माने जाते हैं। वो चाहे हिंदू हो और चाहे मुस्लिम समुदाय हो, ये काफी लीडिंग कम्युनिटी मानी जाती है। और यहाँ के लोगों में आप देखोगे तो ट्रेडिंग का जेनेटिकली गुण है, आप इसको देखना। और आज भी आप देखोगे तो भारत के अधिकांश पूंजीपति जो है वो आपको गुजरात से मिलेंगे। तो कुल मिला के मैं कहना चाह रहा हूं कि एक गुजराती परिवार में जन्मे मोहम्मद अली जिन्ना के फादर जैना भाई अपने गांव पणेली से वो चले गए गोंडल और गोंडल से वो कराची जाके सेट हो गए। अब कराची सेट होने के बाद आप देखिए यहां कराची में अंग्रेज बहुत बड़ी संख्या में थे, तो अंग्रेज व्यापारियों के संपर्क में आए और उन अंग्रेज व्यापारियों से उनकी अच्छी दोस्ती हो गई। और देखते ही देखते, हालांकि घाटा उनको लगता है, लेकिन देखते ही देखते जैना भाई जो थे एक बहुत बड़े व्यापारी जो है कराची में बन गए। और जब कराची में व्यापारी बन गए तो इसी जैना भाई के घर में एक बेटे का जन्म हुआ 25 दिसंबर 1876 को। ध्यान रखना, कराची के अंदर ही, कराची की एक बिल्डिंग थी जहां इनका जन्म हुआ था, वो मुझे याद नहीं आ रहा है। कराची में काफी अच्छी बिल्डिंग थी, वहां उनका जन्म होता है। किसका? मोहम्मद अली जिन्ना का। तो देखो आप, कराची में जैना भाई, जैना भाई और उनकी पत्नी थी मीठी बाई, इन दोनों के जो संतान हुई उसी को इतिहास में मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं। उसी को इतिहास में मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं। और जिन्ना का जन्म जो है 25 दिसंबर 1876 को हुआ था। 25 दिसंबर 1876 को। कुछ बुक्स में 1870 दिया हुआ है कि उन्होंने अपनी उम्र छुपाई है, लेकिन जो भी हो, जितने भी ऑथेंटिक किताबें हैं उसमें 1876 लिखा हुआ है। तो ध्यान रखना, 25 दिसंबर 1876 को कराची शहर के अंदर मोहम्मद अली जिन्ना का जन्म हुआ। उनके पिताजी का नाम जैना भाई और उनकी माता का नाम मीठी बाई था। उनकी माता का नाम मीठी बाई था। उनके परिवार में जन्म हुआ। अब आप कहोगे सर जैना शब्द जो है, इस जैना शब्द का अर्थ क्या है? तो आप लोग ध्यान रखना, जैना शब्द जो है ये बेसिकली अरबी जुबान का एक अर्थ है, एक शब्द है जिसका अर्थ होता है चिड़िया का पंख। जिसका अर्थ क्या है? चिड़िया का पंख इस शब्द का अर्थ होता है। तो यहां से जो जैना शब्द लगेगा मोहम्मद अली जिन्ना के साथ, ये पहले ये नाम था मोहम्मद अली जैना, और मोहम्मद अली जैना से ये शब्द बनेगा मोहम्मद अली जिन्ना। तो कुल मिला के मैं कहूं कि पूंजा बाई के एक बेटे जैना भाई जो कराची में जाके सेट हो गए, उन्हीं जैना भाई की एक संतान हुई जिनका नाम था मोहम्मद अली जिन्ना। हालांकि मैं आपको बता दूं कि वो मोहम्मद अली जिन्ना और उनके जो भाई बहन है वो सात थे, उसमें से एक मोहम्मद अली जिन्ना है। उनमें से उनकी एक सिस्टर जो फातिमा है वो अंत तक उनके साथ रहेगी। इतना दोनों भाई बहन में इतना, इतना स्नेह था किसमें? मोहम्मद अली जिन्ना और फातिमा के अंदर। तो आप यहां से ध्यान रखें, मोहम्मद अली जिन्ना का जन्म कहां पर हुआ है, तो उत्तर होगा कराची के अंदर, कराची में जन्म हुआ। अब देखिए आप आगे कि जन्म के बाद जन्म के बाद जो है उन्होंने कराची पहुंचने के बाद मोहम्मद सॉरी जैना भाई ने व्यापार में दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की की। और जब तरक्की करते हैं तो जाहिर सी बात है कुछ अच्छे लोग भी किस्मत से वहां मिल जाते हैं। यहां पर एक अंग्रेज व्यापारी फेडरिक ली क्राफ्ट से उनकी मुलाकात होती है। तो वापस मैं रिपीट कर रहा हूं थोड़ा सा कि जो जैना भाई है, अब आपको कि सर जैना भाई कौन है, तो जैना भाई जो है ये मोहम्मद अली जिन्ना के पिताजी हैं, मोहम्मद अली जिन्ना के पिताजी हैं। और वो जैना भाई जो है गुजरात के पणेली गांव से आकर कराची सेट हो गए। और जैना भाई के एक दोस्त थे अंग्रेज, उन अंग्रेज दोस्त का नाम था Frederick Lee Craft. Frederick Lee Craft. अब आप देखिए कि फेडरिक ली क्राफ्ट जो है, जो एक अंग्रेज ट्रेडर था, ये बेसिकली जैना भाई को कहता है कि आप अपने बेटे को लंदन भेज दीजिए। आपको पता है लंदन जाना आज भी बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन कराची जाने के बाद ये उसकी किस्मत की बात है कि उसके फादर जैना भाई जो उस समय तक एक बड़े व्यापारी बन गए, उनकी मुलाकात फेडरिक डी ली क्राफ्ट के साथ हुई। और फेडरिक डी ली क्राफ्ट जो उनके दोस्त व्यापारी थे, उन्होंने सलाह दी कि मोहम्मद अली जिन्ना को, जिसका नाम पहले ध्यान रखना मोहम्मद अली जैनाई था, बाद में होगा मोहम्मद अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना को इन्होंने लंदन भेजने के लिए कहा, लंदन भेजने के लिए कहा और कहा कि वहां पर ये कोई व्यापार संबंधी काम कर लेगा। कहते हैं कि इस बात को सुनकर के जैना भाई को खुशी हुई, लेकिन जैना भाई की जो मदर थी वो इससे खुश नहीं थी। वो अपने बेटे से बेहद प्यार करती थी और वो लंदन नहीं भेजना चाहती थी। लेकिन पिताजी के दबाव में उनकी मां ने भी आखिर में स्वीकार कर लिया कि ठीक है आप इनको भेज दो। तो इस प्रकार आप देखिए कि 18 उनके भेजने से पहले, उनके उस समय क्या था, युवा अवस्था से पहले ही, मतलब बाल्यावस्था के अंदर ही शादी कर दी जाती थी। तो 1892 में लंदन भेजने से पहले, लंदन भेजने से पहले की बात है कि उनकी शादी जो है मोहम्मद अली जैना, जो बाद में मोहम्मद अली जिन्ना के नाम जाना गया, उसकी शादी जो है 1892 में शादी कर दी गई। जब शादी की गई तब मोहम्मद अली जिन्ना 15-16 साल के थे और उनकी शादी किसके साथ की गई, तो आप लोग ध्यान रखना एमी बाई के साथ। उनकी पहली पत्नी का नाम क्या है? पहली पत्नी का नाम है एमी बाई।
और इस प्रकार आप देखिए 1892 में लंदन भेजने से पहले उनके जीवन में दो बड़ी घटनाएं घटती हैं, दो घटनाएं। और लंदन से वापस भारत लौटेंगे तब भी दो घटनाएं घटेगी। पहली घटना क्या है कि उनके पेरेंट्स ने लंदन भेजने से पहले उनकी शादी जो है, मोहम्मद अली जिन्ना की शादी एमी बाई से कर दी, पहला पॉइंट। और दूसरा आप लोग ध्यान रखना, 1892 में ही जब वो लंदन जाने वाले थे उससे एक सप्ताह पहले जो जैना बाई जो उनके फादर थे उनके खिलाफ कई केस चल रहे थे, उनमें से एक केस उनके खिलाफ चला गया, उनके पिता के खिलाफ चला गया। और उनके फादर जो है वो ध्यान रखना उस जमाने के एक अच्छे खासे व्यापारी थे। दो घटनाएं हैं। नंबर एक कि 1892 में लंदन जाने से पहले उनकी शादी, मोहम्मद अली जिन्ना की शादी एमी बाई से कर दी गई। दूसरा, जब वो लंदन जाने वाले हैं उससे एक सप्ताह पहले ही उनके पिताजी जो है वो एक केस कोर्ट में हार चुके हैं और उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुका है। किसके खिलाफ? जिन्ना के फादर के खिलाफ। और उस जमाने में वकील की बहुत बड़ी भूमिका थी, इसलिए कहते हैं कि यहां से जब केस उन्होंने देखा तो हो सकता है कि यहीं से उनके मन में वकील बनने की चाहत जगी हो, जबकि उनके पिता जो है उन्हें एक अच्छा व्यापारी बनाना चाहते थे। अब आप देखिए, मोहम्मद अली जिन्ना 1892 में लंदन चले गए, 1892 में लंदन चले गए। और उससे पहले की थोड़ी कहानी मैं और समझा दूं कि जब वो उनका जन्म कराची में हुआ था तो जन्म के कुछ समय बाद ही वो अपनी बुआ के साथ चले गए थे। और उनकी बुआ का नाम क्या? मानबाई। और मानबाई कहाँ रहती थी? बॉम्बे के अंदर। तो ध्यान रखना, लंदन जाने से पहले उनका अधिकांश समय कराची में बीता है, लेकिन वो कुछ समय के लिए अपने बुआ मतलब फूफा के साथ चले गए बॉम्बे। वहां पर कुछ समय के लिए वो रहे, वहां पर कुछ शिक्षा उनकी वहां पे भी हुई है, लेकिन वापस कराची आ जाते हैं। और दूसरा एक टर्निंग पॉइंट और देखिए, जब इधर से वो लंदन जाते हैं, कौन? मोहम्मद अली जिन्ना, जो मोहम्मद अली जिन्ना के नाम से थे, तो उसी समय उनके जाने के कुछ समय बाद ही, चूंकि वो केस वेस के अंदर बहुत कुछ हार जाते हैं, तो वो जगह चेंज करते हैं और मोहम्मद अली जिन्ना के फादर भी बॉम्बे शिफ्ट हो जाते हैं। कहां शिफ्ट हो जाते हैं? बॉम्बे। कहां से? कराची से। अब जिन्ना चले गए कहां? लंदन। लंदन जाने के बाद, लंदन जाने के बाद आ, एक घटना, लंदन जाने से पहले उनके पिता केस हारते हैं और वो वहां पर दिवालिया घोषित हो जाते हैं कराची के अंदर। दिवालिया घोषित होने के बाद उनके फादर जेना भाई कराची से बॉम्बे जाके सेट हो जाते हैं और इधर मोहम्मद अली जिन्ना कहां चले गए हैं? लंदन। अब लंदन में वो व्यक्ति व्यापार करने के लिए गया था। 15 साल की एज थी, शुरुआत में उसका मन नहीं लगा, लेकिन ध्यान रखना भारत की, भारत के विभाजन के लिए उत्तरदायी यह शख्सियत बहुत चालाक व्यक्ति था और लंदन में ही इसने हाई प्रोफाइल लोगों तक पहुंचने की कोशिश उस समय कर ली। और देखिए आप किस्मत की बात कि 1892 में लंदन जाने के बाद ये व्यक्ति जो है वो संपर्क में आया, जिसे हम कहते हैं भारत के वयोवृद्ध नेता दादाभाई नौरोजी। और दादाभाई नौरोजी उस समय की अजीम शख्सियत थी, भारत के अंदर भी और लंदन के अंदर भी। और कहते हैं कि उसी समय उन्होंने लंदन में जब लेबर पार्टी से चुनाव लड़ा, किसने? दादाभाई नौरोजी ने, और नौरोजी चुनाव जीत गई। ये घटना कब की है? और आपको पता होगा ब्रिटिश संसद में पहुंचने वाले पहले भारतीय जो हैं, फर्स्ट इंडियन जो थे, दादाभाई नौरोजी थे। और दादाभाई नौरोजी के संपर्क में लंदन में मोहम्मद अली जिन्ना आ चुका है। और कहते हैं कि जिस समय इन्होंने चुनाव लड़ा उस समय 1892 में, 1892 में मोहम्मद अली जिन्ना और कुछ भारतीयों ने दादाभाई नौरोजी का बहुत अधिक सहयोग किया था। इससे जिन्ना जैसे युवाओं से मो-, दादाभाई नौरोजी काफी प्रभावित हुए, क्योंकि दादाभाई नौरोजी काफी एज थी, वो काफी प्रभावित हुए। वो उस समय ब्रिटिश पार्लियामेंट के सदस्य थे। और ध्यान रखना कि दादाभाई नौरोजी का संपर्क मिलने के कारण, संपर्क मिलने के कारण मोहम्मद अली जिन्ना नौरोजी के माध्यम से ब्रिटिश संसद की कार्रवाई देखने तक पहुंच गया। जैसे आप भी जा सकते हो, अगर हमारी संसद चल रही हो तो वहां पर विजिटर्स की एक पूरा हॉल बना हुआ है जिसमें हम चलती हुई संसद की प्रोसीडिंग को देख सकते हैं। ऐसे ही मोहम्मद अली जिन्ना दादाभाई नौरोजी के साथ रहते रहते वो कई बार ब्रिटिश संसद में भी प्रोसीडिंग की कार्रवाई देख चुका था। इसलिए उसके मन में दो सपने जगे। एक सपना तो था कि यार मुझे बहुत बड़ा बैरिस्टर बनना है, वकील बनना है, और दूसरा मुझे ब्रिटिश पार्लियामेंट का मेंबर बनना है। आप देखिए, सोच देखिए आप। इस दौरान वो पढ़ाई करते करते कौन, मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो दादाभाई नौरोजी इन सब के संपर्क की वजह से वहां पर कानून की जो परीक्षा होती है, जो लॉ करने के लिए जरूरी है, उसको पास कर जाते हैं और बैरिस्टर बन जाते हैं। 1896 के अंदर वो बैरिस्टर बन करके वापस जो है भारत आते हैं। जब भारत आते हैं तो उससे पहले दो घटनाएं घटित हो चुकी हैं। क्या घटना? जब वो गए तब उनकी शादी जो है एमी बाई से हुई थी। जब वो गए तब उनकी मां ने काफी विरोध किया था उनके जाने का, लेकिन जब वापस 1896 में वो वापस आते हैं मोहम्मद अली जिन्ना, तो न तो उनकी पत्नी एमी बाई जिंदा है, वो भी मर चुकी है, और दूसरा उनको बेइंतहा प्यार करने वाली उनकी मां भी इस दुनिया से चल बसी। और आप लोग ध्यान रखना, लंदन से जब मोहम्मद अली जिन्ना वापस आएंगे तो आप बताइए वो कहां जाएंगे, कराची या बॉम्बे? मैंने कहा कि उनके पिताजी चूंकि बॉम्बे, उनको कराची में काफी लॉस हुआ, अपने आप को दिवालिया घोषित उन्होंने कर दिया था, तो वो सेट हो चुके हैं बॉम्बे। अब मोहम्मद अली जिन्ना जो था वो वकील बनने के बाद वो अपने आप को एक बहुत बड़ा वकील बैरिस्टर समझता था और वो काफी समय तक बॉम्बे में होटल्स में रहा, काफी समय तक वो होटल्स में रहा और वो आम लोगों से मिलना पसंद नहीं करता था। हां, ये कह सकते हैं कि वकालत में उसकी पकड़ बहुत भयंकर थी, इसलिए यहां आने के बाद भी वो उस समय के जो बड़े-बड़े वकील थे उनके संपर्क में आया और एक बहुत बड़े अंग्रेज वकील थे जिनके संपर्क में आके वो bar association, Bombay bar association का सदस्य बन जाता है। मतलब आप देखिए कि वहां से जो मोहम्मद अली जिन्ना लंदन से वापस आया वो बॉम्बे हाईकोर्ट के बार एसोसिएशन का मेंबर बन चुका है। जब बॉम्बे हाईकोर्ट के बार एसोसिएशन का मेंबर बनता है तो उस समय भारत में सबसे बड़े वकीलों में नाम था फिरोज शाह मेहता का। तो बहुत जल्दी फिरोज शाह मेहता के संपर्क में आ जाता है और फिरोज शाह मेहता, ध्यान रखना, पारसी समुदाय के पहले बैरिस्टर थे और फिरोज शाह मेहता बहुत रिच पर्सन थे, उनके संपर्क में आता है और कहते हैं कि उनकी जैसी जीवन शैली को अपनाने का प्रयास जो है वो मोहम्मद अली जिन्ना करता है। अब मोहम्मद अली जिन्ना, आप देखिए फिरोज शाह मेहता के बारे में कहते हैं कि वो बहुत हाई प्रोफाइल बैरिस्टर थे और उनके संपर्क में आ रहा है मोहम्मद अली जिन्ना। कहते हैं कि मोहम्मद अली जिन्ना 1896 में भारत लौटने के बाद 1896 से लेकर 1904-5 के बीच में जिन लोगों के संपर्क में वो सबसे अधिक आया, क्योंकि वो तेज तर्रार वकील तो था ही था, वो उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में बहुत बड़े पद पर थे और उनका नाम है फिरोज शाह मेहता, जो आपको पता है पारसी समुदाय से थे और दादाभाई नौरोजी के बाद दूसरे ऐसे पारसी थे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं।
नंबर दो, बदरुद्दीन तैयब, पहले मुस्लिम जो कांग्रेस के अध्यक्ष बने, उनके संपर्क में भी मोहम्मद अली जिन्ना आता है। और तीसरा बड़ा नाम आता है गोपाल कृष्ण गोखले का। गोपाल कृष्ण गोखले के भी संपर्क में आप लोग ध्यान रखना कौन आता है, मोहम्मद अली जिन्ना। यहां तक कि तिलक का एक केस भी मोहम्मद अली जिन्ना हैंडल करता है। और अगर वो मैं आपसे पूछूं कि वो इनमें से किसको फॉलो सबसे अधिक करता था, तो सबसे अधिक गोपाल कृष्ण गोखले को फॉलो करता था, क्योंकि गोपाल कृष्ण गोखले का उस जमाने में बहुत बड़ा नाम था। और आपको पता है गोपाल कृष्ण गोखले पहले भारतीय थे जो ब्रिटिश लोक सेवा आयोग के मेंबर बने। वो कहता था कि मैं मुस्लिम गोखले बनना चाहता हूं। कौन? मोहम्मद अली जिन्ना। इससे आपको पता लगेगा क्या कि, कि मोहम्मद अली जिन्ना किस विचारधारा की ओर अग्रसर हो रहा है। तो मोहम्मद अली जिन्ना बैरिस्टर बनने के बाद जब वो कांग्रेस के संपर्क में आता है, कांग्रेस नेताओं के संपर्क में आता है, तो उदारवाद को ज़्यादा पसंद करता है। मतलब जो मॉडरेट्स थे उनको पसंद करता है। उसी समय तिलक का लाल बाल पाल जो है उनको पसंद नहीं करता है। ये बात अलग ही उनका केस मोहम्मद अली जिन्ना लड़ता है। अब इससे हम आगे बढ़ें, इससे हम आगे बढ़ें तो ऐसे करते करते और पहला बिंदु जो आएगा वो आता है, यहां पर आप लोग ध्यान रखना कि 1904 के अंदर, 1904 में पहला कांग्रेस अधिवेशन जिसको मोहम्मद अली जिन्ना ज्वाइन करता है 1904 के अंदर। उसके बाद 19 कहते हैं कि 1905 से उन्होंने कांग्रेस की सदस्यता को विधिवत ज्वाइन कर लिया। 1905 में वो कांग्रेस के सदस्य बन जाते हैं। कुछ बुक्स में 1906 दिया हुआ है, लेकिन इस समय कांग्रेस में दो धड़े थे, एक उदारवादी और दूसरा उग्रवादी राष्ट्रवादी। उग्रवादी राष्ट्रवादियों में लाल बाल पाल आते हैं, लेकिन वो मॉडरेट फेज को अधिक पसंद करते हैं। कहते हैं कि 1907 में जब कांग्रेस का विभाजन हो गया और उसमें, अ, उग्रवादियों को बाहर निकाला गया, लेकिन लाल बाल पाल का प्रभाव इतना ज़्यादा था कि कांग्रेस में उनका प्रभाव चलता है, इसलिए वो वहां से हट जाते हैं कांग्रेस से। इसी समय आपको पता होगा दो घटनाएं हो रही हैं, और वो दो घटनाएं जो है उनका मोहम्मद अली जिन्ना से दूर दूर तक लिंक नहीं है, ध्यान रखना। और इस समय मोहम्मद अली जिन्ना एक बहुत बड़ा सेक्युलर लीडर था। कहते हैं कि वो धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति था। कौन? मोहम्मद अली जिन्ना।
अब मोहम्मद अली जिन्ना जो एक धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति है, तो वो दो घटनाओं का विरोध करता है। देखिए आप, एक तो 1905 का बंगाल विभाजन का और एक 1909 की जो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली आती है जिसने भारत में सांप्रदायिकता का बीज बोया, उस सांप्रदायिकता के बीज का मोहम्मद अली जिन्ना विरोध करता है, जो आगे जाके खुद द्विराष्ट्र का सिद्धांत देता है। ये राजनीति है, ये पॉलिटिक्स है। मतलब 1905 में व्यक्ति बंगाल में बंगाल विभाजन का विरोध कर रहा है और 1909 में जो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली आई उसका भी विरोध कर रहा है। तो फिर 1905 के बंगाल विभाजन का सपोर्ट कौन कर रहा है? तो 1905 का जो बंगाल विभाजन है, 1905 का जो बंगाल विभाजन है, यहां पर एक थीम आप देखिए, क्या? मोहम्मद अली जिन्ना। मोहम्मद अली जिन्ना ने अपना आसियाना कहां बना लिया है? तो आसियाना बॉम्बे में बना लिया है, और वो बॉम्बे का माना वकील था। और 1904 में मोहम्मद अली जिन्ना ने कांग्रेस ज्वाइन कर ली, सॉरी कांग्रेस के समिट में पहली बार भाग लिया 1905 में, और कुछ बुक्स में लिखा हुआ है 1906 में उन्होंने कांग्रेस को ज्वाइन किया। इसी समय भारत के इतिहास की एक बड़ी घटना होती है, और भारत के इतिहास की वो बड़ी घटना है कि उस समय लॉर्ड कर्जन भारत का वायसरॉय था, और लॉर्ड कर्जन ने 1905 में बंगाल का विभाजन कर दिया। अब जब लॉर्ड कर्जन बंगाल का विभाजन कर देता है तो यहीं से एक मूवमेंट शुरू होता है बंगाल विभाजन के विरोध में, जिसको हम कहते हैं बंग भंग आंदोलन। और बंग भंग आंदोलन के साथ जब लाल बाल पाल जुड़ जाते हैं तो इसी का नाम हो जाता है स्वदेशी आंदोलन या बहिष्कार आंदोलन, जो चलता है 1905-6 के अंदर। और स्वदेशी आंदोलन को संचालित करने वाले हैं लाल बाल पाल, अर्थात उग्रवादी राष्ट्रवादी। जब स्वदेशी आंदोलन चलेगा तो इससे राष्ट्रवाद बढ़ेगा, और राष्ट्रवाद को रोकने के लिए तो बंगाल का विभाजन किया था, इसलिए इस स्वदेशी आंदोलन जो बंगाल विभाजन के बाद में शुरू हुआ, इसको काउंटर बैलेंस करने के लिए अंग्रेज जो है एक पार्टी की स्थापना करते हैं। उस पार्टी को इतिहास में मुस्लिम लीग के नाम से जाना जाता है। उसी पार्टी को इतिहास में किस पार्टी के नाम से जानते हैं? तो उत्तर होगा मुस्लिम लीग। लेकिन आप देखिए कि जिस मुस्लिम लीग का आगे कमांडिंग लीडर बनेगा मोहम्मद अली जिन्ना, वो मोहम्मद अली जिन्ना जिस समय मुस्लिम लीग की स्थापना हो रही है उस समय मोहम्मद अली जिन्ना के विचार मुस्लिम लीग से अलग हैं।
अब आप कहोगे सर मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो मुस्लिम लीग के संदर्भ में मैंने आपको पूरा एक चैप्टर पूरा बता दिया था, फिर भी मैं रिपीट कर देता हूं कि अक्टूबर 1906 में, अक्टूबर 1906 में, अक्टूबर 1906 में एक मुस्लिम डेलीगेशन आगा खां के नेतृत्व में शिमला में लॉर्ड मिंटो से, जो उस समय वाइसरॉय थे, उससे मिलते हैं और उसमें सलीमुल्लाह खान, वकारुल मुश्ताक हुसैन, आगा खां, ये सब जो है एक डेलीगेशन था जो लॉर्ड मिंटो से मिलता है। मतलब अक्टूबर 1906 में मुस्लिम लीग की रूपरेखा तैयार हुई और ये रूपरेखा तैयार किसने की? आगा खां, सलीमुल्लाह खां, वकारुल मुल्क मुश्ताक हुसैन, ये सब शामिल थे। और ये कौन थे? तो ये उस समय के जो स्पेशली, स्पेशली उस समय के जो मुस्लिम समाज के जो बहुत संपन्न लोग थे, हाईली रिच पर्सनैलिटीज जो थी, समृद्ध व्यक्तित्व वाले जो लोग थे, ये मुस्लिम समाज में काफ़ी धनाढ्य लोग थे। ये इन लोगों को लॉर्ड मिंटो आगे करता है और इनके माध्यम से एक पार्टी स्टैब्लिश करवाता है जिसको हम मुस्लिम लीग कहते हैं। मतलब मुस्लिम लीग की रूपरेखा अक्टूबर 1906 में तैयार होती है और दिसंबर 1906 में मुस्लिम लीग का अधिवेशन हुआ। और दिसंबर 1906 में मुस्लिम लीग का जो पहला अधिवेशन है वो 30 दिसंबर 1906 को ढाका में हुआ था। 30 दिसंबर 1906 को मुस्लिम लीग का पहला अधिवेशन ढाका में हुआ, जिसकी अध्यक्षता वकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन ने की। लेकिन जिस समय मुस्लिम लीग का पहला अधिवेशन हुआ उस समय मुस्लिम लीग का संविधान तैयार नहीं था। मतलब हर पार्टी की अपनी एक ड्राफ्टिंग होती है जिसके ऊपर पूरी पार्टी चलती है। इसलिए कहा जाता है कि 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई नहीं, बल्कि मुस्लिम लीग की स्थापना करवाई गई थी। और किसके द्वारा? अंग्रेजों के द्वारा, ताकि भारत के हिंदू और मुस्लिम समुदाय के अंदर फूट डालो और राज करो की नीति के तहत इन दोनों समाज को तोड़ा जा सके। और उसमें उस जमाने के कुछ समृद्ध जो मुसलमान थे वो लॉर्ड मिंटो से मिलकर के और मुस्लिम लीग की स्थापना करते हैं। और वो मुस्लिम लीग क्या करती है, बंगाल विभाजन जो होता है और उसमें जो दो पार्ट बने, पश्चिम बंगाल और पूर्वी बंगाल, उसमें पूर्वी बंगाल का वो सपोर्ट कर देते हैं। क्योंकि पूर्वी बंगाल कैसा था, पूर्वी बंगाल, पूर्वी बंगाल जो आज का बांग्लादेश है, उस पूर्वी बंगाल में मुस्लिम मेजोरिटी में थे और हिंदू अल्पसंख्यक थे।
और ये, ये बेसिकली अंग्रेज की सोची समझी रणनीति थी जिसके तहत वो मुस्लिम लीग को फ्रंट पर ला करके ये कहते हैं कि मुस्लिम हितों के लिए ऐसी पार्टी होना जरूरी है और मुस्लिम हितों के लिए अंग्रेजों का भारत में रहना जरूरी है। मतलब जिस समय कांग्रेस स्वराज की मांग करेगी उस समय मुस्लिम लीग का उद्देश्य क्या है? तो मुस्लिम लीग का उद्देश्य पाकिस्तान नहीं है, ध्यान रखना। मुस्लिम लीग का उद्देश्य है मुसलमानों को ब्रिटिश सरकार के प्रति निष्ठावान बनाना, मुसलमानों के लिए ब्रिटिश भारतीय सरकार से सुरक्षा मानक उपलब्ध करवाना, जैसे सरकारी नौकरियों में आरक्षण, जैसे राजनीति में विधान परिषदों के अंदर आरक्षण। ये मांग जो है वो बेसिकली मुस्लिम लीग के माध्यम से करेंगे। और इस प्रकार मुस्लिम लीग अपने आप को मुसलमानों का सबसे बड़ी पार्टी समझने लगी, हालांकि थी नहीं। और जिस समय मुस्लिम लीग इस प्रकार से आगे बढ़ रही है उस समय मोहम्मद अली जिन्ना का जुड़ाव मुस्लिम लीग से नहीं है, ध्यान रखना। यह बात मैं आपको इसलिए कह रहा हूं कि 1937 के बाद पोजीशन ऐसी आएगी कि मुस्लिम लीग ही मोहम्मद अली जिन्ना और मोहम्मद अली जिन्ना ही मुस्लिम लीग है। उस मुस्लिम लीग की स्थापना के समय मोहम्मद अली जिन्ना उसके साथ नहीं था। अब आप देखिए मुस्लिम लीग बनी कब? जब बंगाल का विभाजन हुआ। और 1911-12 में आपको पता है 1911-12 में अंग्रेज बंगाल विभाजन को रद्द कर देते हैं। बंगाल विभाजन को अंग्रेज रद्द करेंगे तो वो मुस्लिम तबका जो अंग्रेजों को अपना हितैषी मानता था वो नाराज हो जाएगा और मुस्लिम लीग जो है वो ब्रिटिश से नाराज हो जाएगी। जब ब्रिटिश से नाराज होगी मुस्लिम लीग तो इसी समय 1912 के बाद मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम लीग को ज्वाइन करता है। मतलब मुस्लिम लीग को मोहम्मद अली जिन्ना तब ज्वाइन कर रहा है जब मुस्लिम लीग अंग्रेजों के विरोधी हो रही है। और ऐसे करके करते मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम लीग के समिट्स को ज्वाइन करने लग गया। लेकिन आप लोग ध्यान रखना, 1940 तक मोहम्मद अली जिन्ना एक माना हुआ प्रोफेशनल वकील था और उसके पास समय नहीं था क्योंकि बहुत बड़े-बड़े केस मोहम्मद अली जिन्ना लड़ता था। मतलब अभी भी वो पूरा टाइम नहीं दे रहा है किसको? अपनी पार्टी को। न पार्टी को उसकी जरूरत है। अब वक्त आगे बढ़ा और अभी कहीं दूर दूर तक पाकिस्तान की बात भी नहीं है, ध्यान रखना। लेकिन मुस्लिम लीग और मोहम्मद अली जिन्ना वो खिलौना है जिससे अंग्रेज खेले।
और जिन्होंने अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीति के तहत भारत के विभिन्न समुदायों के बीच में वो दरार को चौड़ा करते गए हैं। ऐसे करते करते आप देखिए 1916 का लखनऊ समझौता होगा, जिसमें मुस्लिम लीग और कांग्रेस नजदीक आती है, और यहीं पर कांग्रेस जो है वो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को स्वीकार कर लेती है, बदले में मुस्लिम लीग उत्तरदायी शासन का सपोर्ट कर देती है। फिर आगे बढ़े तो आएगा 1927 का साइमन कमीशन। 1927 का साइमन कमीशन और 1928 में नेहरू रिपोर्ट, आपको याद होगा मैंने पूरी समझाई थी। साइमन कमीशन का अंग्रेज लगा, साइमन कमीशन का जब भारतीय लगातार विरोध कर रहे थे तो उस समय के भारत सचिव लॉर्ड बिर्किनहेड ने कहा कि आप बना लीजिए अगर आप में हिम्मत है तो। तो तमाम पार्टियां एक प्लेटफॉर्म पे आती है, कांग्रेस, मुस्लिम लीग सब, और एक कमेटी बनाती है जिसको इतिहास में हम नेहरू कमेटी कहते हैं। उस नेहरू कमेटी के अध्यक्ष थे मोतीलाल नेहरू, और मोतीलाल नेहरू ने जो रिपोर्ट प्रस्तुत की 1928 में, उसी को हम कहते हैं नेहरू रिपोर्ट, उसी को हम कहते हैं नेहरू रिपोर्ट। अब आप देखिए, मैंने यहां कनेक्शन जोड़ने का प्रयास किया है। अब आप देखिए कि 1928 में जो नेहरू रिपोर्ट आएगी, 1928 में, 1928 में नेहरू रिपोर्ट आएगी, और ये नेहरू रिपोर्ट बेसिकली किसने प्रस्तुत की है, तो ये उस समय के कांग्रेस के अध्यक्ष थे मोतीलाल नेहरू, जिनको नेहरू कमेटी का भी अध्यक्ष बनाया गया था। इस नेहरू रिपोर्ट के दो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जिसको लेकर दोनों पार्टियों में घमासान मचता है। उसमें से नेहरू रिपोर्ट का एक पॉइंट था डोमिनियन स्टेटस, एक पॉइंट था डोमिनियन स्टेटस, मतलब नेहरू रिपोर्ट में मांग की गई कि भारत को डोमिनियन स्टेटस प्रदान कर दिया जाए, मतलब सत्ता भारतीयों के हाथ में हो और संप्रभुता भले ही अंग्रेजों के हाथ में रहे, उसको हम कहते हैं डोमिनियन स्टेट। और इसी का एक पॉइंट यह था कि मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में बनी नेहरू रिपोर्ट में यह कहा गया कि सांप्रदायिक जो निर्वाचन प्रणाली है, जो मैंने कहा कि 1909 में आई थी, इस सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली के द्वारा पहली बार 1909 के अंदर मुस्लिम लीग, सॉरी, इस सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली के द्वारा 1909 के अधिनियम के द्वारा पहली बार मुसलमानों के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली के तहत सीटें आरक्षित की गई थी।
और उन सीटों पर चुनाव लड़ने का अधिकार और वोटिंग का अधिकार केवल मुस्लिम समुदाय को था। मतलब ये एक प्रकार का सुरक्षा मानदंड था जिसके माध्यम से फूट डालने का प्रयास किया गया। अब आप देखिए, इस रिपोर्ट में कहा गया कि सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली के स्थान पर स्थान पर सामान्य आरक्षण प्रणाली लाई जाए। मतलब सीट मुसलमान की रिजर्व हो लेकिन वोटिंग का अधिकार सबको हो। यह बात किसमें की गई? नेहरू रिपोर्ट में। अब जैसे ही नेहरू रिपोर्ट आती है तो कांग्रेस की ओर से डोमिनेंट स्टेटस का सबसे बड़ा विरोध किया जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू ने। और जवाहरलाल नेहरू के बारे में मैंने कल पूरा समझाया था। नेहरू भी अपने जमाने का माना हुआ वकील था, तो ये भी वकील। और आपको ये भी पता होगा कि जवाहरलाल नेहरू इसके तुरंत बाद 1929 में, उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा करते हैं कि अब कांग्रेस का लक्ष्य पूर्ण स्वराज होगा। मतलब मोतीलाल नेहरू जो उनके फादर थे जवाहरलाल नेहरू के, उसकी बात को सबसे पहले किसने पीटा? तो उसी के बेटे जवाहरलाल नेहरू ने, और डिमांड की कि नहीं पिताजी, अब डोमिनेंट स्टेटस नहीं बल्कि कांग्रेस का लक्ष्य पूर्ण स्वराज होगा, और पूर्ण स्वराज का अर्थ होगा पूर्ण आजादी। जब यह बात आती है तो यहां से एक व्यक्ति का रुतबा कम हो रहा है और वो है मोतीलाल नेहरू। और एक भारतीय राजनीति में एक सितारा चमक रहा है और वो है जवाहरलाल नेहरू। दूसरी तरफ जैसे ही नेहरू रिपोर्ट में यह मांग की गई कि सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली के स्थान पर सामान्य आरक्षण प्रणाली को लागू किया जाए, तो इसी के साथ मुस्लिम लीग चिढ़ जाएगी और मुस्लिम लीग ने नेहरू रिपोर्ट को मानने से मना कर दिया। इस समय मुस्लिम लीग का उभरता हुआ नेता है Muhammad Ali Jinnah. आप कहानी को समझना। और ये दोनों वकील हैं, Muhammad Ali Jinnah भी वकील हैं और जवाहरलाल नेहरू भी वकील हैं, और इन दोनों का ईगो टकराता था, इन दोनों की आपस में नहीं बनती थी। और मैं तो ये कह सकता हूं कि भारत का यह दुर्भाग्य था कि इन दो लोगों की आपस की अनबन ने हमारे देश में दरार पैदा कर दी। अब आप देखिए, यहां से पूर्ण स्वराज होगा, ये पूर्ण आजादी की बात करेंगे तो मोहम्मद अली जिन्ना शुरू में बहुत बड़े सेक्युलर हैं, लेकिन हर आदमी को अपनी राजनीति जिंदा रखनी है और राजनीति जिंदा रखने के लिए नेता किसी भी हद तक जा सकते हैं। अब आप देखिए, जिस मोहम्मद अली जिन्ना पर आरंभिक प्रभाव दादाभाई नौरोजी का, गोपाल कृष्ण गोखले का, बदरुद्दीन तैयब का, फिरोज शाह मेहता का था, कहते हैं कि 1920 के बाद मोहम्मद अली जिन्ना पर किसका प्रभाव आने लगा, तो इन पर प्रभाव आने लगा कवि मोहम्मद इकबाल का। कवि मोहम्मद इकबाल का प्रभाव आने लगा। और कवि मोहम्मद इकबाल कौन है? कवि मोहम्मद इकबाल वही है जिसने कहा था, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। मतलब वो कवि मोहम्मद इकबाल जो ये बात कहता है कि पूरी दुनिया में कोई जहां अच्छा है तो हिंदुस्तान है, वही कवि मोहम्मद इकबाल 1930 में मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में ये बात कहता है। वही कवि मोहम्मद इकबाल जो है 1930 के इलाहाबाद अधिवेशन में कहता है क्या, और अधिवेशन किसका था? मुस्लिम लीग का। ध्यान रखना, कवि मोहम्मद इकबाल जो है वो मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में कहता है क्या कि उत्तर पश्चिम में एक मुस्लिम राष्ट्र बन सकता है। एक तरफ आप देखिए कंट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है कि वही कवि मोहम्मद इकबाल है जो कह रहा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, और एक तरफ वही कवि मोहम्मद इकबाल 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में यह कहता है कि उत्तर पश्चिम इंडिया जहां पर आज पाकिस्तान है, कहता कि वहां पर एक पृथक राष्ट्र बन सकता है जो मुस्लिम हितैषी हो सकता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि भारत विभाजन के लिए कवि मोहम्मद इकबाल उत्तरदायी था, लेकिन इस प्रकार के बीजारोपण किसने किए, तो उत्तर होगा कवि मोहम्मद इकबाल। और कवि मोहम्मद इकबाल का इंपैक्ट या प्रभाव जो था वो किस पर था? मोहम्मद अली जिन्ना पर। लेकिन ध्यान रखना, यहां अब तक 1930 के आसपास भी मोहम्मद अली इक-, मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम लीग के साथ जुड़ा हुआ जरूर था, कवि मोहम्मद इकबाल का उस पर प्रभाव जरूर था, लेकिन वह आत्मा से एक वकील था, इसलिए वो अपने काम में व्यस्त रहता था और बहुत हाई प्रोफाइल उसकी फीस हुआ करती थी।
इस प्रकार घटनाक्रम चल रहा है 1930 का। आधुनिक भारत के इतिहास में याद कीजिए 1930 में कोई घटना होती है क्या? तो 1930 में आप लोग ध्यान रखना, 1929 में पूर्ण स्वराज की घोषणा हो चुकी है और 1930 में गांधी 11 सूत्री मांगे रखते हैं। उसके पैरेलल में मोहम्मद अली जिन्ना 14 सूत्री मांगे रखता है। गांधी ऐसी 11 मांग रखता है कि अंग्रेजों का शासन अगर 3 बार आ जाए तो स्वीकार नहीं कर सकता, और नेता उसको कहते हैं जिसकी मांग स्वीकार ना हो। और मैंने कहा जिन्ना नेता नहीं था अच्छा, उसने 14 मांगे रखी, 14 में से अधिकांश मांगे उसकी स्वीकार हो गई, राजनीति खत्म हो गई, उसका राजनीति में मन कम हो गया, क्योंकि आवाम उसके साथ अब भी नहीं जुड़ी हुई थी। मुस्लिम जो थे, मुस्लिम के, मुस्लिम लीग से ज्यादा लीडर तो मुसलमानों के कांग्रेस के अंदर थे। बंगाल कृषक प्रजा पार्टी थी, पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी थी जिसमें मुस्लिम लीडर बहुत सारे थे। उत्तर पश्चिम में खान अब्दुल गफ्फार खान साहब थे, जो बड़े-बड़े मुस्लिम लीडर थे। मतलब मैं कहना चाह रहा हूं कि मोहम्मद अली जिन्ना अभी तक भी पब्लिक पर्सनैलिटी नहीं था। लेकिन 1930 के जो गोलमेज सम्मेलन होते हैं, उन गोलमेज सम्मेलनों की ओर से कांग्रेस ने पहले गोलमेज सम्मेलन का भाग नहीं लिया, दूसरे में भाग लिया। अब जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, गोलमेज सम्मेलन जो लंदन में हुए, उसमें दलित वर्ग की ओर से भीमराव अंबेडकर अपना पक्ष रखते हैं और मुस्लिम लीग की ओर से मोहम्मद अली जिन्ना पक्ष रखता है। और आप लोग ध्यान रखना, मोहम्मद अली जिन्ना ने प्रथम और दूसरे द्वितीय राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस अर्थात गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, तीसरे में उसको इनवाइट नहीं किया गया था। और जिस समय कवि मोहम्मद इकबाल कह रहा है कि उत्तर पश्चिम में एक पृथक राष्ट्र होना चाहिए, उस समय जिन्ना लंदन में है। उस समय जिन्ना, मतलब जिन्ना की रुचि उस समय मुस्लिम लीग में कम है और वो भारत से बाहर है। जब 1934 के आसपास जिन्ना वापस इंडिया आता है, हालाँकि बीच में कई बार आता है, लेकिन 1934 के अंदर जब लंदन से आता है तो मुस्लिम लीग रिक्वेस्ट करती है कि आप हमारी लीडरशिप आत्मा से स्वीकार कीजिए।
और एक्चुअल में 1935 के आसपास से पूरी तरह से जिन्ना मुस्लिम लीग के साथ जुड़ जाता है। और इधर कांग्रेस भी अपने राष्ट्रीय आंदोलन को तेज गति से आगे बढ़ा रही है, उसका सविनय अवज्ञा आंदोलन सफल हो चुका है। गांधी इरविन पैक्ट, कराची अधिवेशन, फिर सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी भाग लेंगे, फिर वापस। और इस दौरान प्रथम, द्वितीय और तीसरे गोलमेज सम्मेलनों के सम्मिश्रण से और साइमन कमीशन की रिपोर्ट से एक अधिनियम तैयार हुआ जिसे भारत के इतिहास में 1935 का अधिनियम कहते हैं। तो अब एक अधिनियम आएगा 1935 का अधिनियम, 1935 का अधिनियम। और 1935 का अधिनियम जब आया तो एक बात तो मैंने कह दी 1930 के अंदर क्या कवि मोहम्मद इकबाल कहता है कि उत्तर पश्चिम के अंदर एक पृथक राष्ट्र बन सकता है। और इसी प्रकार कहते हैं कि 1930 से 1933-34 के आसपास चौधरी रहमत अली और उसके कुछ दोस्त जो है वो कैम्ब्रिज में थे ब्रिटेन के अंदर, और उन लोगों ने एक थीम Muhammad Ali Jinnah के पास भेजी। और वो थीम क्या थी कि एक पृथक राष्ट्र किस प्रकार बन सकता है। यह किसने किया? तो ये बात कही है चौधरी रहमत अली ने। चौधरी रहमत अली भारतीय स्टूडेंट था, चौधरी रहमत अली, और इन्होंने एक पृथक राष्ट्र के लिए पाकिस्तान शब्द दिया चौधरी रहमत अली ने। ये जो पाकिस्तान शब्द है ये बेसिकली फॉर्मेशन कहां से हो रहा है? चौधरी रहमत अली कौन है? ये ब्रिटेन पढ़ने गए भारतीय युवाओं का एक ग्रुप है जिसका लीडर चौधरी रहमत अली था। और इसमें पी मतलब था पंजाब, ए मतलब था अफगानिस्तान, के मतलब था कश्मीर, और आई का यहां मतलब नहीं है कुछ भी, एस का मतलब सिंध है, और टी एच ए एन तान का मतलब बलूचिस्तान है। ये बात कौन लिख के भेजता है? चौधरी रहमत अली का ग्रुप लिख के भेजता है। किसको? Muhammad Ali Jinnah को। और Muhammad Ali Jinnah के पास जब भी लेटर आता है, ये घटना 33-34 के आसपास की है, जैसे चौध-, चौधरी रहमत अली के लेटर को जिन्ना पढ़ता है तो मतलब बात कुल मिला के एक पृथक राष्ट्र की की जा रही है। कहते हैं कि जिन्ना अंदर से तिलमिला उठा, क्योंकि अभी तक भी वो राष्ट्रवादी था, और उसने वो लेटर अपनी पॉकेट में वापस डाल लिया। अब आप देखिए, भारत के इतिहास में एक अधिनियम का बहुत बड़ा महत्व है और वो है 1935 का अधिनियम। और 1935 के अधिनियम का पहला बिंदु था कि ब्रिटिश भारतीय प्रांतों और देसी रियासतों को मिलाकर एक भारतीय संघ की स्थापना की जाएगी। मतलब जो इंडियन फेडरेशन का कॉन्सेप्ट आ रहा है वो सबसे पहले 1935 के अधिनियम में आ रहा है। ये मैंने आपको एक पूरी क्लास में समझा भी रखा, इसको वापस एनालिसिस भी कर रखा है 1935 का अधिनियम का। और मैंने ये भी बताया था कि 1935 के अधिनियम का संघीय पक्ष लागू नहीं हो पाया, मतलब केंद्रीय पक्ष, और उसका राज्य स्तर का जो पक्ष था वो लागू हो गया। और 1935 के अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश भारतीय प्रांतों को बहुत सारे अधिकार दिए गए, इसलिए 1935 के अधिनियम के आधार पर पहली बार भारतीय प्रांतों में मुख्यमंत्री बनने वाले थे। इसलिए 1935 का अधिनियम आने के बाद हर पार्टी प्रांतों के चुनाव में लग गई। मतलब मैं कहना चाह रहा हूं 1935 के अधिनियम के आधार पर 1937 में प्रांतीय चुनाव हुए, प्रोविंशियल इलेक्शन हुए, प्रांतीय चुनाव किस अधिनियम के आधार पर? 1935 के अधिनियम के आधार पर। और 1935 के अधिनियम के आधार पर 1937 में जो प्रांतीय चुनाव हुए, जो प्रोविंशियल इलेक्शन हुए, उस समय भारत में कितने प्रांत थे? तो 11 प्रांत थे। उन 11 प्रांतों में 8 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बन गई, कांग्रेस की सरकारें बनी। बिहार, बॉम्बे, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, असम, इन सब जगह पर आठ, मतलब 5 प्रांतों में कांग्रेस ने स्पष्ट बहुमत प्राप्त कर लिया था। 3 प्रांतों में उसने गठबंधन की सरकार बनाई। कुल मिला के ब्रिटिश भारतीय प्रांतों के 11 प्रांतों में से 8 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह था कि उस समय कांग्रेस की लीडरशिप किसके पास में है? तो जैसा कि आप लोग जानते हो 1936 और 37 के लखनऊ और हरिपुरा अधिवेशन जो हुआ था उसके अध्यक्ष जो थे, मतलब 1936-37 में कांग्रेस की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में। तो कुल मिला के मैं कहूंगा कि जब कांग्रेस की सरकारें बनेगी तो इसका सबसे अधिक क्रेडिट किसके पास जाएगा? तो उत्तर होगा जवाहरलाल नेहरू के पास में। और नेहरू 1937 में कांग्रेस का एक बहुत बड़ा लीडर बन गया और थोड़ा ईगो तो नेहरू के पास था। अब आप देखिए, 8 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनने से रातों रात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में नेहरू का कद बहुत बड़ा हो गया।
अब रहे तीन प्रांत जहां पर मुस्लिम लीग की सरकार बन सकती थी। उनमें से एक प्रांत, ग्यारह में से एक प्रांत है पंजाब। यहां पर मुसलमान बड़ी संख्या में थे, लेकिन जो पंजाब प्रोविंस था उस पंजाब प्रोविंस में सरकार बनी यूनियनिस्ट की और सीएम बना सिकंदर हयात। यहां पर सीएम कौन बनता है? सिकंदर हयात बनता है। फिर बंगाल की बात करें तो बंगाल में कृषक प्रजा पार्टी की सरकार बनती है, कृषक प्रजा पार्टी की सरकार बनती है और सीएम बनता है कौन? फजल उल हक। सीएम बनता है फजल उल हक। और तीसरा रहा सिंध, और सिंध में बनती है सिंध यूनाइटेड पार्टी और गुलाम हुसैन समथिंग नाम था, वो सीएम बनते हैं। मैं सिर्फ आपका ध्यान इस बात की ओर आकर्षित करना चाह रहा हूं, ये नहीं कि उन्नीस सौ सैंतीस का रिजल्ट क्या था या उन्नीस सौ सैंतीस में कौन मुख्यमंत्री बना, ये मेरा ऑब्जेक्ट इस क्लास में नहीं है। मेरा ऑब्जेक्ट सिर्फ आपको ये बताने का है कि जो पार्टी अपने आप को हिंदुस्तान के मुसलमानों की सबसे बड़ी पार्टी समझ रही थी, जो अपने आप को मुसलमानों का रहनुमा समझ रही थी, आप देखिए ग्यारह आठ प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी और जहां मुस्लिम मेजोरिटी में थे वहां भी मुस्लिम लीग की कहीं सरकार नहीं बनी। इसका मतलब भारत के विभाजन के लिए मुसलमान उत्तरदायी नहीं था। मुसलमान ने हिंदुस्तान का साथ दिया तो विरोधी कौन था? विरोधी मुस्लिम लीग थी। और मुस्लिम लीग के बात में दिल, दिल में बात चुभ गई कि अपन जो इतना बड़ा दावा करते हैं कि हम ही भारत के मुसलमानों के असली प्रतिनिधि हैं, तो फिर आपकी एक भी प्रांत में सरकार क्यों नहीं बनी? अगर आप भारत के मुसलमानों की सबसे बड़ी पार्टी होते तो आपकी किसी एक प्रांत में तो कम से कम सरकार बननी चाहिए थी, लेकिन उन्नीस सौ सैंतीस के प्रोविंशियल इलेक्शन में किसी भी प्रांत में सरकार नहीं बनी। इसलिए कुछ इतिहासकार ये बात कहते हैं कि उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनाव के नतीजों ने बोतल में बंद जिन को बोतल से बाहर निकाल दिया। हम कई बार बोतल में देखते हैं, गांव में कई बार तंत्र मंत्र की विद्या से बोतल में भूत को बंद करते हैं और वो ढक्कन खोला और भूत बाहर आ गया। इतिहास में उसी भूत को मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं। कहते हैं कि 1937 के चुनाव ने बोतल में बंद इस जिन को बोतल से बाहर निकाल दिया। अर्थात जो इलेक्शन के रिजल्ट आए वो मुस्लिम लीग को बहुत अधिक हताश करने वाले थे। इसलिए 1937 के चुनाव के बाद मोहम्मद अली जिन्ना उस लेटर को वापस निकालता है जो चौधरी रहमत अली ने भेजा था और उसको पढ़ता है। अब चूंकि मुस्लिम लीग को अपना अस्तित्व बचाना जरूरी था और मुस्लिम लीग के अस्तित्व के लिए जरूरी थे उसके पास वोट बैंक हो, और वोट बैंक उसका सबसे बड़ा वो वोट बैंक अपने आप को मुस्लिम समुदाय को मानता था, और मुस्लिम समुदाय जो है वो कृषक प्रजा पार्टी के पास, कांग्रेस के पास, यूनियनिस्ट पार्टी के पास, सिंध यूनाइटेड पार्टी के पास में था। अब कैसे खींचे उसको? तो ध्यान रखना, 1937 के बाद जिन्ना एक ऐसा प्रपोजल लेकर आता है जहां से भारत विभाजन अनिवार्य, अनिवार्यता की ओर जाएगा। और 1937 के अंदर जो प्रेजेंट किया गया, जो प्रपोजल था या जो सिद्धांत था वो क्या था? तो आप देखिए 1937 के बाद एक चीज याद रखना, मोहम्मद अली जिन्ना ही मुस्लिम लीग है और मुस्लिम लीग ही मोहम्मद अली जिन्ना है। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने, मोहम्मद अली जिन्ना ने 1937 के, 1937 के प्रांतीय चुनाव में हार के बाद एक सिद्धांत प्रस्तुत किया, और वो सिद्धांत क्या था? वो सिद्धांत था द्विराष्ट्र का सिद्धांत, जिसको हम कहते हैं two nation theory. Two nation theory. और ये थ्योरी क्या थी मैं कई बार बता चुका हूं। क्या? कि हिंदू और मुस्लिम दो अलग-अलग संप्रदाय ही नहीं बल्कि दो अलग-अलग राष्ट्र हैं और दो राष्ट्र एक साथ नहीं रह सकते। ये बात कौन कर रहा है? ये बात मोहम्मद अली जिन्ना कर रहा है, आम मुसलमान नहीं कर रहा है। मतलब जिन्ना ने ये कहा कि हिंदू और मुसलमान दो अलग-अलग संप्रदाय नहीं बल्कि दो अलग-अलग राष्ट्र हैं और दो राष्ट्र एक साथ नहीं रह सकते, इसलिए हमें पृथक राष्ट्र चाहिए। मतलब मैं कहना चाह रहा हूं कि जो पृथक राष्ट्र की डिमांड है वो सबसे पहले 1937 के चुनाव के हार के बाद आएगी। लेकिन इतनी जल्दी समाज में एक्सेप्ट कैसे हो गई? तो उसका रीजन है कि अंग्रेजों ने 1905 के बंगाल विभाजन से, 1909 की सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली से हिंदू मुस्लिम समुदाय के बीच में लगातार दरार बना के रखी थी और मुस्लिम लीग बनी नहीं थी, बनाई गई थी।
मुस्लिम लीग वो खिलौना था जिससे अंग्रेज खेले, इसलिए आप देखिए उसका अब परिणाम आना शुरू हो गया है। किसका? 1905 के बंगाल विभाजन का, 1909 की सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का। क्या कि मोहम्मद अली जिन्ना ने बहुत उग्र सांप्रदायिकता का ब्यौरा पेश करते हुए कहा कि हिंदू और मुसलमान अलग-अलग समुदाय नहीं बल्कि दो अलग-अलग राष्ट्र हैं और दो राष्ट्र एक साथ नहीं रह सकते। और इसी के साथ एक पृथक राष्ट्र, पृथक राष्ट्र की मांग शुरू हो जाती है, demand for a separate nation. और कहते हैं कि अभी तक सूट बूट में रहने वाला, हर समय अंग्रेजी वेशभूषा में धारण करने वाला मोहम्मद अली जिन्ना पूरी तरह से मुस्लिम वेशभूषा में आ जाता है। और जिन्ना ने जो लाहौर अधिवेशन हुआ, लाहौर अधिवेशन किसका? तो उत्तर होगा लाहौर अधिवेशन जो मार्च 1940 के लगभग होता है, और किसका था? तो मुस्लिम लीग का अधिवेशन था। और इस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने पृथक राष्ट्र का प्रस्ताव पास कर दिया। सेपरेट नेशन का प्रपोजल किस अधिवेशन में पास हुआ? तो मुस्लिम लीग ने 1940 के पृथक राष्ट्र का प्रस्ताव पास कर दिया। अब मतलब ये एक्सट्रीम डिमांड है, इससे नीचे कोई डिमांड ही नहीं है कि हमें सेपरेट नेशन चाहिए, पृथक राष्ट्र चाहिए। और 1940 में जब पृथक राष्ट्र की मांग पास हो जाएगी मुस्लिम लीग के अधिवेशन के अंदर, तो यहीं से अभी तक जो सांप्रदायिकता, उदार सांप्रदायिकता थी, वो सांप्रदायिकता उग्र सांप्रदायिकता में बदल जाएगी। हिंदू मुस्लिम दंगे शुरू हो जाएंगे, एक हाथ दूसरे हाथ को काटने लग जाएगा और गांधी का अहिंसात्मक आंदोलन अपना हिंसक रूप ले लेगा। अब इसी समय, जिस समय पृथक राष्ट्र का प्रपोजल पास हो रहा है, उस समय अंग्रेज कहां है? तो अंग्रेजों का केवल एक ऑब्जेक्ट इस समय है कि कैसे करके सेकंड वर्ल्ड वॉर जीता जाए। तो अंग्रेज कहां पर व्यस्त है? अंग्रेज जो है वो सेकंड वर्ल्ड वॉर में व्यस्त है। कांग्रेस की कमान कहीं ना कहीं पंडित जवाहरलाल नेहरू के हाथ में है, क्योंकि उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी संकट के बाद सुभाष बाबू भी कांग्रेस छोड़ चुके हैं।
इसलिए 1940 में हमारा राष्ट्रीय आंदोलन दो धाराओं में विभाजित हो रहा है। उसमें से एक धारा अब पृथक राष्ट्र की ओर चली गई है और एक धारा आजादी की मांग कर रही है। आपको पता है, इसी दौरान 1942 में गांधी भारत छोड़ो आंदोलन शुरू कर देते हैं, मतलब अंग्रेजों भारत छोड़ो। अब गांधी या कांग्रेस अगर ये बात कह रही है कि अंग्रेजों भारत छोड़ो, तो उस समय जिन्ना अपनी अवाम को कैसे भड़काएगा? वो कहेगा मुसलमानों तुम सुरक्षित नहीं हो, अगर अंग्रेज चले गए तो आपकी कौन सोचेगा। मतलब जिस समय भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस की लीडरशिप में चल रहा है, उस समय जिन्ना मुस्लिम समुदाय के एक बड़े वर्ग का ब्रेन वॉश करेगा और कहेगा कि अगर अंग्रेजों ने भारत छोड़ दिया तो फिर हमें पृथक राष्ट्र कैसे मिलेगा। और ऐसे करते करते आप देखिए, इसी समय मैंने आपको समझाया था कि इसी समय जिन्ना को मनाने के प्रयास चलते हैं और वो प्रयास कौन-कौन से हैं, तो आपको पता है कि उन्हीं प्रयासों को, मतलब गांधी ये चाहते हैं कि जिन्ना कैसे करके मान जाए। और इस समय गांधी के खासम खास सी राजगोपालाचारी एक फॉर्मूला पेश करते हैं जिसको हम कहते हैं राजगोपालाचारी फॉर्मूला। ये मैंने आपको पूरा समझा दिया है, लेकिन राजगोपालाचारी फॉर्मूले को भी जिन्ना स्वीकार नहीं करता है। फिर गांधी जिन्ना वार्ता, गांधी जिन्ना को बहुत समझाने का प्रयास करते हैं बॉम्बे के अंदर, लेकिन जिन्ना नहीं मानता है। फिर देसाई लियाकत समझौता, देसाई लियाकत समझौते के माध्यम से भी लियाकत अली आगे चलकर पाकिस्तान का पीएम बनता है, तो देसाई लियाकत समझौता, लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना इसको भी स्वीकार नहीं करता है। मतलब मोहम्मद अली जिन्ना इतना हठधर्मी हो जाता है कि वो पाकिस्तान से कम किसी मांग पर सहमत नहीं है। इसके बाद आपको पता है, जब भारत में सांप्रदायिक दंगे बढ़ गए तो तत्कालीन वायसरॉय लॉर्ड वेवेल ने वेवेल प्लान प्रस्तुत किया, जिसके माध्यम से भी मनाने का प्रयास किया, लेकिन जिन्ना ने वेवेल प्लान को भी स्वीकार नहीं किया। वेवेल प्लान के बाद ब्रिटेन में सरकार बदलती है और एक मिशन भारत में आता है जिसको हम कहते हैं कैबिनेट मिशन। और उस कैबिनेट मिशन में तीन कैबिनेट मंत्री आए थे 1946 के अंदर। उसमें ये पहला ऐसा मिशन था, कैबिनेट मिशन, जो कहता है कि पाकिस्तान की मांग ही अतार्किक है।
और आपको पता होगा कि कैबिनेट मिशन में संविधान सभा का स्पष्ट उल्लेख था, अंतरिम सरकार का स्पष्ट उल्लेख था, लेकिन उसमें कमजोर बिंदु क्या था कि भारत के 11 प्रांतों को तीन समूह में बांटा जाएगा और ये तीन समूह आपस में आगे चलकर उपसमूह बना सकते हैं, मतलब कोई दो जो है मिलकर उपसमूह बना सकते हैं। तो जिन्ना कैबिनेट मिशन को स्वीकार कर लेता है। तब ऐसा एक बार लगता है कि भारत विभाजन नहीं होगा, लेकिन जिस प्रकार संविधान सभा में स्पष्ट कांग्रेस को बहुमत मिल गया, इससे जिन्ना को लगता है कि अब भारत का संविधान जो बनेगा वो बेसिकली कांग्रेस की पसंद का होगा, हमारी नहीं चलेगी। इसलिए अंतरिम सरकार बनने से पहले 16 अगस्त 1946 को वह प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के रूप में बनाता है, जिसमें सांप्रदायिक दंगे और अधिक बढ़ जाते हैं। इसी समय सरदार पटेल कहते हैं कि हमें कटा फटा ही सही लेकिन स्वस्थ भारत चाहिए। मतलब कहीं ना कहीं कांग्रेस सी राजगोपालाचारी फॉर्मूला गांधी सरदार पटेल के इस बयान से कहीं ना कहीं स्वीकार कर चुकी है कि भारत का विभाजन होगा। साथ ही साथ अंग्रेज मूक दर्शक बने हुए थे <clears throat> और भारत के बंगाल, पंजाब इन क्षेत्रों में व्यापक हिंसा हो रही थी। इसी हिंसा के बीच ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली जो है वेवेल को वापस बुला लेता है और वह एक तेज तर्रार व्यक्ति जिसको माउंटबेटन कहते हैं, वो माउंटबेटन भारत में आता है। माउंटबेटन भारत में आने के बाद पहले तो बाल्कन प्लान तैयार करता है जो मैंने आपको समझाया था, लेकिन बाद में वो एक योजना तैयार करता है जिसको इतिहास में माउंटबेटन योजना या 3 जून योजना कहते हैं। ध्यान रखना, इस योजना के तहत ही भारत की आज़ादी और भारत का विभाजन हुआ 1947 के अंदर। 1947 में भारत की आज़ादी और भारत का विभाजन जो हुआ वो किस प्लान के आधार पर हुआ, तो 3 जून 1947 की डिक्की बर्ड प्लान या माउंटबेटन योजना के आधार पर यह विभाजन हुआ था। इसके सबसे प्लस पॉइंट क्या था, नेगेटिव पॉइंट तो ये था कि इस प्लान ने, माउंटबेटन प्लान ने हमारी आज़ादी तय कर दी, इसलिए हमारी एक आंख से खुशी का आंसू निकल रहा था। लेकिन इसी प्लान में भारत का विभाजन भी तय कर दिया, इसलिए अगर हमारी एक आंख से खुशी का आंसू निकल रहा था, दूसरी आंख से दुख के आंसू निकल रहे थे। और यह तय हो गया था कि भारत का विभाजन होगा। और जिन्ना भी कहीं ना कहीं बहुत हठीला था कि वो लेकर ही माना, और साथ ही साथ कांग्रेस के अंदर भी कुछ ऐसे लीडर थे जिनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं ने कहीं ना कहीं भारत के विभाजन को इस ओर धकेल दिया। साथ ही साथ अंग्रेजों की जो मूक दर्शक बनी नीतियां थी, उन नीतियों ने भी कहीं ना कहीं भारत के विभाजन को प्रशस्त कर दिया। कुल मिलाकर मैं कहना चाहूंगा कि 14 अगस्त और 15 अगस्त की जो रात थी, 14 अगस्त की रात को पाकिस्तान भारत से अलग हो गया और जिन्ना की मांग स्वीकार हो गई, लेकिन जिन्ना के सिद्धांत को स्वीकार नहीं किया गया। अर्थात भारत का विभाजन तो हुआ, लेकिन द्विराष्ट्र के सिद्धांत के आधार पर नहीं। अब आप देखिए मोहम्मद अली जिन्ना की एक बीच में एक चीज और है। मोहम्मद अली जिन्ना ने, अ, उनकी पहली पत्नी का देहांत तो बहुत पहले हो गया था, और दूसरी पत्नी किसके साथ उन्होंने जो शादी की है, जो उनकी सेकंड वाइफ है, उनके साथ में जो उनकी सेकंड वाइफ थी वो उनसे 24 साल छोटी थी और उनकी उससे बनी नहीं। 1929 में उसकी डेथ हो जाती है। और जिन्ना की एक बेटी थी जो एक पारसी समुदाय से, पारसी समुदाय के लड़के से शादी करती है, जो आज जो नेस वाडिया फैमिली है वो जिन्ना के परिवार से है। मतलब जिन्ना जब भारत का विभाजन हुआ और मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान जाता है और पाकिस्तान में वो गलती करता है, वो कायदे आजम है, लेकिन वह, वह सोचता है कि गवर्नर जनरल की पोस्ट काफी ताकतवर है, इसलिए वो पाकिस्तान का गवर्नर जनरल बन जाता है पहला। जबकि संसदीय शासन प्रणाली में सबसे ताकतवर पोस्ट जो है वो प्रधानमंत्री थी और पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बनता है लियाकत अली। और ऐसे भी कहते हैं कि 1947 से लेकर जब पाकिस्तान बना तो उसके साथ केवल उसकी बहन थी फातिमा, और जिन्ना भारत से अलग होने के बाद जो पाकिस्तान बना उसका गवर्नर जनरल था, सत्ता की चाबी अब लियाकत अली के हाथ में थी। इसलिए कहते हैं कि उसका अंतिम समय काफी दुख में व्यतीत हुआ, काफी कठिनाइयों के दौर से गुजरा। उसको टीबी हो गई थी और कुछ बुक्स में लिखा है कि फेफड़े में कैंसर भी हुआ है, क्योंकि वो बहुत अधिक सिगार पीता था मोहम्मद अली जिन्ना। इसलिए मोहम्मद अली जिन्ना को 1948 में उसकी सिस्टर जो है फातिमा, जो उस समय चूंकि वो गवर्नर जनरल है, उसको इलाज के लिए क्वेटा ले गई और क्वेटा से उसको वापस कराची लाया गया। कराची में जब प्लेन लेके आए और वहां से हॉस्पिटल जब लेके जा रहे थे तो आप देखिए पाकिस्तान के कायदे आजम, पाकिस्तान के गवर्नर जनरल मोहम्मद अली जिन्ना की वेन जो एम्बुलेंस थी वो खराब हो गई सड़क पे। 2 घंटे तक मोहम्मद अली जिन्ना सड़क पे तड़पते रहे। ये किस बात की सजा है? ये उन हजारों आंसुओं की सजा है जो आपने हिंदुस्तान के साथ किया।
और 1948 में मोहम्मद अली जिन्ना की डेथ हो गई। कुछ भारतीय इतिहासकार और कुछ कहते हैं कि गवर्नर जनरल माउंटबेटन ने भी ऐसा कहा था कि मोहम्मद अली जिन्ना को गंभीर बीमारी थी, टीबी उस समय भी गंभीर मानी जाती थी, साथ साथ में कैंसर था, गंभीर बीमारी थी, इसके बावजूद इस बीमारी को जिन्ना ने छुपाया। अगर शायद पता लग जाता तो हम जिन्ना की इस बीमारी का इंतजार कर लेते, क्योंकि सैंतालीस में आजाद हुए तो अड़तालीस में आजाद हो जाते, लेकिन कम से कम भारत का विभाजन तो रुक जाता, क्योंकि भारत के विभाजन के लिए कोई व्यक्ति अगर सबसे अधिक उत्तरदायी था तो मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग थी। उत्तरदायी उतने के उतने ही अंग्रेज भी थे, क्योंकि अंग्रेज वो सरकार थी जिसने मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग को खिलौना बना करके ये पूरा खेल खेला। तो दोस्तों, आज ये पूरा टॉपिक जो था ये मैंने मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में बताया। आपके यूपीएससी प्री एग्जाम और मेंस के अंदर ध्यान रखना, मेंस में कई बार मोहम्मद अली जिन्ना से प्रश्न पूछा गया है। एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया था कि क्या भारत के विभाजन के लिए मोहम्मद अली जिन्ना उत्तरदायी थे, टिप्पणी कीजिए। इसका आप उत्तर मुझे लिखकर बताना। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।